नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है NEET SHASTRA के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज एक अपडेट और एक जानकारी आपको देने आया हूँ यूपी काउंसलिंग से रिगार्डिंग। यूपी नीट का जो काउंसलिंग हुआ है स्टेट वाली पचासी परसेंट के लिए, उसी का जानकारी दूंगा आपको कि कैसे आप चेक कर सकते हैं कि किस कॉलेज का, हर एक यूपी के हर एक कॉलेज का आप चेक कर सकते हैं कि किस कॉलेज का कितने मार्क्स तक मिला है बच्चे को, किस कैटेगरी में, हर चीज़ की जानकारी आप देख सकते हैं। पूरा लाइव करके दिखाऊंगा आपको, इसीलिए आया हूँ। जो यूपी के अगर आप किसी भी कॉलेज का जानना चाहते हैं, ऐसे हर स्टेट का जानना चाहते हैं, तो आपको हम बता देंगे, कॉलेज वाइज लिस्ट बना के डाल देंगे अपने INSTAGRAM पेज पे, ठीक है। तो हम हर कॉलेज का अगर आप जानना चाहते हैं तो हमारे INSTAGRAM पेज को फॉलो करिए, वहाँ पे हम सारा कुछ डाल देंगे आपको, वहीं से आप देख लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि कई बार पोस्ट जो होते हैं, छोटी-छोटी जानकारियाँ होती हैं, वो यूट्यूब पे डालना संभव नहीं होती है, तो इसीलिए हम लोग उसको INSTAGRAM पे डालते हैं। तो देखिए U P NEET dot G O V dot in जो है, इस पर सबसे पहले आपको जाना है, ठीक है। यहाँ पे जो आपको ये दिख रहा है U P NEET, NEET, NEET dot G O V dot in, यहाँ पे आपको जाना है, गूगल में टाइप करना है। उसके बाद जब आपकी वेबसाइट ऐसे खुलेगी तो ये जो थ्री आइकन इसको क्लिक करेंगे, ठीक है। इसमें फिर यहाँ सीट इन्फो पे आप जाएंगे, ठीक है। सीट इन्फो पे आप जब जाएंगे, देखिए मैं खोल के दिखा रहा हूँ, सीट इन्फो पे आप जाएंगे, यहाँ पे ये देखिए सीट इन्फो, सीट इन्फो में जब आप जाएंगे, देखिए यहाँ पे मैंने क्लिक किया, दो चीज़ दिखेगा, एक सीट्स और एक अलॉटेड एंड वैकेंट सीट। तो पहले अगर आपको जाननी है कि कितनी सीटें हैं किस कॉलेज में, तो सीट्स पे जाइए आप, ठीक है। फिर आपके सामने ये नीट यूजी काउंसलिंग 2020 अभी काउंसलिंग चल रही है, ठीक है, तो सीट की प्रक्रिया नहीं बता सकती, खाली सीटों के बारे में, ठीक है। पर हमको क्या जानना है, हमको जानना है अपनी, हमको जानना है कि किस कॉलेज में कितने रैंक तक एडमिशन हुआ है, ठीक है, इस बार अभी पहले राउंड में। तो सीट इन्फो में हम जाएंगे, ठीक है। सीट इन्फो में जाने के बाद अलॉटेड और वैकेंट सीट पे जाएंगे। अलॉटेड और वैकेंट सीट पे जाने के बाद हम क्या करेंगे कि नीचे आएंगे, और नीचे आएंगे तो यहाँ देखिए नीट यूजी काउंसलिंग 2020 लिखा है, ठीक है, इसमें क्लिक करेंगे। नीट यूजी काउंसलिंग 2020 में क्लिक करने के बाद आप देखेंगे इंस्टीट्यूट वाइज अलॉटेड कैंडिडेट, इसको लिस्ट आ रहा है, इसको क्लिक कर देंगे। और एक चीज़ और आपको बता दूं, काउंसलिंग रिगार्डिंग जो भी, अ, प्रॉब्लम हो रही हो आपको कॉलेज जाने से लेकर कुछ भी, ठीक है, आपको ये हेल्पलाइन नंबर ऑफिशियल दिख रहे हैं, इन पे आप ईमेल और कॉल जरूर कर लिया करिए काउंसलिंग कराने से पहले, अगर कोई बच्चा कॉलेज को रिपोर्ट करता है। अब देखिए, ठीक है, अब इसमें क्या है कि इंस्टीट्यूट वाइज हर एक इंस्टीट्यूट का दिख जाएगा आपको। जैसे मैंने सबसे पहले पकड़ा केजीएमयू का, ठीक है, तो केजीएमयू मैंने यहाँ सेलेक्ट किया, सबमिट कर दिया। अब हमारे पास सामने देखिए एक खुल के लिस्ट आ गई केजीएमयू की। देखिए अब इसमें देखिए पूरा सब कुछ दिख रहा है। क्या दिख रहा है कि पहला mbbs सीरियल नंबर एक जन अनरिजर्व जनरल कैटेगरी दिखा रहा है, ठीक है। इसका रोल नंबर भी बता रहा है बच्चे का, नाम भी बता रहा है, फादर्स नेम, रैंक इसका था 519 नंबर, ठीक है। इसको अलॉटमेंट मिल गया 11 तारीख को, इसको एक मतलब पहले राउंड की जब काउंसलिंग आई थी तो उसी में सारे बच्चों को मिला था। तो इसमें आप पूरा देख सकते हैं कि कॉलेज का, जैसे देखिए मैं अभी दिखा रहा हूँ। अब आप बोलेंगे सर पहला 519 का नहीं, ये पहला दूसरा नहीं है, ये एक्चुअली क्या है कि उस बेसिस एक रैंक का ऐसे एक क्राइटेरिया दे दिया है। देखिए ठीक है, ज़्यादातर बच्चों का देखिए ये जो सीक्वेंस है रैंक का है, मार्क्स नहीं है, ठीक है। तो देखिए इसमें जो सबसे टॉप मार्क्स रैंक है वो 519 रैंक पे मिला है, ठीक है। उसके ऊपर के सभी बच्चे मतलब मैक्सिमम एम्स लिए होंगे या यूपी में कम ही होंगे उनसे बच्चे, ठीक है। तो अगर आपका देखिए एक्सपेक्ट कर सकते हैं इससे कि आपका देखिए आप कैटेगरी वाइज जैसे हमको मान लीजिए यहाँ पे नीचे और आइए, ठीक है, और हम नीचे आते हैं तो देखिए यहाँ लिखा है B C O P, B C O P मतलब ओबीसी का है, ओबीसी सैंतीस सौ तीस रैंक तक मिला है ऑल इंडिया। तो सोचिए ऑल इंडिया सैंतीस सौ तीस रैंक वगैरह तक आपको केजीएमयू मिला है। ऐसे अगर आपको जो भी जानकारी जाननी हो, एसटी की जाननी हो, देखिए एसटी का पचपन हज़ार पे मिला है, पचपन एस टी ई एक्स को मिला है, ये कैटेगरी जो भी है आपकी, ठीक है। अनरिजर्व पी एच को उससे भी कम मिला है। ऐसे ऐसे जो भी कैटेगरी आप देखेंगे, एस सी का, एस टी और अनरिजर्व का इक्यावन हज़ार पे मिला है, ठीक है। नाम भी बच्चे का दिया है पूरा, आपको एकदम एक एक चीज़ दिया है कि इनका वो मार्क्स रैंक कितना है। और देखिए हमेशा हमने बोला है आपको कि काउंसलिंग रैंक पर डिपेंड करती है बच्चों, मार्क्स पे नहीं। मार्क्स आज 500 पे भले 10,000 आ जाए, कल 20,000 आ सकता है। तो हमेशा आप रैंक को ध्यान में रख के अगली साल अगर 2021 की तैयारी कर रहे हैं तो आप पढ़ाई किया करिए, ठीक है। अब देखिए दूसरा मान लीजिए जैसे एक और कॉलेज जीएसबीएम को मैं देख के दिखाता हूँ, तो जो बच्चों को पहले लिस्ट में अलॉट हुआ है और वो अगर प्रायोरिटी चाहते हैं कि उनके ऊपर वाला मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो उस बेसिस पे ये देख सकते हैं कि उनका लिस्ट जो भी है अपना एक अंदाजा लगा सकते हैं, ठीक है, कि मतलब हमको अगर मिला है पहले लिस्ट में ये कॉलेज तो इसके ऊपर वाला हमको मिलेगा कि नहीं, क्योंकि उसका क्लोजिंग कट ऑफ कितना था राउंड वन में। तो ये देखने के लिए एक अंदाजा लगाने के लिए एक सही चीज़ है, ठीक है। इसको देखिए, फिर आप इसमें देखिए पूरा, इसमें पूरा जीएसबीएम का खुल गया है। इसी तरह से आप सारे कॉलेज का देखिए, सारे यूपी के जितने कॉलेज है आपके, सभी कॉलेज, यहाँ तक कि प्राइवेट कॉलेज के भी, यहाँ तक कि प्राइवेट कॉलेज की, जैसे आपको एक प्राइवेट कॉलेज हेरिटेज का लेके मैं दिखा देता हूँ, हेरिटेज का मैंने लिया, ठीक है। अब देखिए हेरिटेज का खुल रहा है कॉलेज, तो ऐसे ही सारा लिस्ट आपके सामने खुल जाएगा, प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, सारा कुछ आपके सामने ऐसे ही खुल जाएगा, ठीक है। तो ये सारी लिस्ट आप चेक कर लीजिएगा एक बार, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है, एक हमने ड्रॉपर्स के लिए सीरीज चलाने की कोशिश की है, उसको फॉर्म को भर के अपना सजेशन दीजिएगा। और छोटे-छोटे अपडेट्स के लिए आप INSTAGRAM पे फॉलो करिए, जो रिसेंट अपडेट्स होते हैं आते रहते हैं, ताकि वहाँ पे सारी चीज़ें तुरंत दे दी जाती है। तो एक बार INSTAGRAM पे जरूर चेकआउट करिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है बच्चों। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए ऑल।